हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम नए यूनिट के साथ आए हैं, यानी कि आठवां यूनिट जो कि आपके BSc फोर्थ सेमेस्टर के बॉटनी का है। ये जो यूनिट है इसमें हम बात करेंगे हल herbal preparation and phytochemistry, यानी कि जो आपके यूनिट का नाम है उसका नाम है herbal preparation and phytochemistry. इसमें आपको सबसे पहला टॉपिक पढ़ना है collection of wild herb, यानी कि herb को आपको कलेक्ट करना है, जो Wild herb है उसको आपको उसका कलेक्शन किस प्रकार से आप करेंगे मेडिसिन के तौर पे, ठीक है। तो अब समझते हैं भाई हर्बल जो वाइल्ड यानी कि कलेक्टेड है, भाई आपको तो पता है भाई जितने भी मेडिसिन होते हैं, हर्बल मेडिसिन होते हैं, वो किसी न किसी herbal plant से प्राप्त किए जाते हैं। यानी जो मेडिसिन बनाई जाती है हर्बल मेडिसिन, वो किसी न किसी मेडिसिनल प्लांट का ही होता है, ठीक है। प्लांट से प्राप्त होता है या फिर आप कह सकते हैं कि प्लांट के पार्ट से प्राप्त होता है, यानी प्लांट के डिफरेंट पार्ट से प्राप्त होता है आपका क्या, मेडिसिनल प्लांट, ठीक है। इतनी बात समझ में। अब जो वो मेडिसिनल प्लांट होता है, ठीक है, वो हो सकता है भाई सीड से प्राप्त किया जाए, रूट से प्राप्त किया जा सकता है मेडिसिन, स्टेम से, लीफ से, फ्लावर से, फ्रूट से, बार्क से। और इसका जो कलेक्शन होता है भाई, अगर रूट से कलेक्शन कर रहे हैं, स्टेम से कर रहे हैं, लीफ से कर रहे हैं, तो उसका एक स्पेसिफिक टाइम होता है, ठीक। यानी कि किसी भी प्लांट का अगर कलेक्शन करेंगे हम लोग उसके पार्ट का, तो उसका एक अलग-अलग टाइमिंग होता है, अलग-अलग समय होते हैं जिस पे हम लोग कलेक्शन करेंगे। जैसे मान लीजिए भाई रूट का अगर हमको कलेक्शन करना है, किसी भी प्लांट का है, कोई भी प्लांट है, herbal plant है, अगर हमको उसके रूट से, उसको रूट से herbal plant के तौर पे यानी कि हर्बल मेडिसिन के तौर पे उसे कलेक्ट करना है, तो हम कब करेंगे भाई? रूट है, जब रूट एक्चुअल में आप कहेंगे कि रूट अच्छे से मेच्योर हो जाए तब हम उससे क्या करेंगे, मेच्योर हो जाएगा, यानी कि उसके मेच्योरिटी पे होता है तो उसका कलेक्शन, रूट का कलेक्शन कब होगा, जब भाई प्लांट मेच्योर हो जाएगा, यानी कि भाई अगर मेच्योर होगा तभी उससे मेडिसिन बनाया जाएगा। जैसे मान लीजिए बार्क से बनाना है तो बार्क का जब प्लांट में फॉर्मेशन हो जाएगा, सेकेंडरी ग्रोथ हो जाएगा तब मिलेगा, ठीक है। लीफ से है तो लीफ फुल्ली डेवलप्ड हो जाएगा तब, वो अच्छे से मेच्योर हो जाएगा तब होगा। उसी प्रकार अगर मान लीजिए फ्रूट है, फ्रूट अच्छे से पक जाए तब यानी कि मेच्योर हो जाएगा फ्रूट, सीड आ जाएगा, सीड से करना है तो सीड से आप कर सकते हैं। तो यानी कि प्लांट जो भी अगर प्लांट पार्ट से करेंगे तो वो एकदम मेच्योर हो जाना चाहिए, तब आप किसी भी प्लांट का क्या कर सकेंगे, उसका आप कलेक्शन कर सकेंगे, ठीक है। अब मान लीजिए भाई आपने प्लांट पार्ट को कलेक्ट कर लिया, मेडिसिन के तौर पे आपने कलेक्ट किया, चाहे रूट से, चाहे स्टेम से, चाहे लीफ से, चाहे जैसे आपने उसको ले लिया। अब उसके बाद क्या करेंगे भाई, जो प्लांट आपने लिया उसकी वॉशिंग एंड ड्राइंग करेंगे। मान लीजिए आपने अगर रूट लिया, ठीक है, रूट लिया है तो रूट पे हो सकता है कि मिट्टी वगैरह लगे हों, लीफ है तो मिट्टी वगैरह लगे हों, तो आप उसकी अच्छे से सफाई कर लेंगे, वॉशिंग कर लेंगे, फिर उसको आप सुखाएंगे। लो टेम्परेचर पे कुछ चीज़ें होती है कि लो टेम्परेचर पे सुखाया जाएगा, किसी को हाई टेम्परेचर पे, किसी को वेरी लो टेम्परेचर पे, किसी को आप धूप में सनलाइट के प्रेजेंस में सुखाएंगे, किसी को आप शेड छायादार स्थानों पे सुखाएंगे, ठीक है। सनलाइट में छायादार मतलब सुखाने के बहुत अलग-अलग तरीके हो सकते हैं भाई। जब आप प्लांट को सुखा लेंगे तब आप उसको क्या करेंगे, स्टोर करेंगे। भाई प्लांट सूख गया, किस लिए सुखाया आपने भाई, उसको आपको बनाना है मेडिसिन, आपने उसको सुखा लिया। अब उसके बाद क्या करेंगे, आप उसकी स्टोरिंग करेंगे। भाई प्लांट को आपने मान लीजिए कलेक्ट कर लिया, अब आप उसको एक जगह स्टोर कर लेंगे। आप कैसे प्लेस पे करेंगे स्टोर भाई, किसी क्लोज कंटेनर में आप बंद कंटेनर में आप उसको क्या करेंगे, स्टोर कर लेंगे, जहाँ सीलन वगैरह ना हो, जहाँ पे पानी यानी कि मॉइस्चर कंटेंट ना हो, आपने सुखा के रखा वहाँ पे मॉइस्चर ना हो, ठीक है, तो आप उसको स्टोर कर लेंगे। उसके बाद आएगा भाई आप उसकी ग्राइंडिंग करेंगे। भाई आपने रख लिया प्लांट को, अब आप उसकी ग्राइंडिंग करेंगे। ग्राइंडिंग करने का मतलब, अब भाई आपको अगर ड्रग बनाना है तो आप हो सकता है ड्रग को कैप्सूल के फॉर्म में बनाए, या फिर हो सकता है आप टैबलेट फॉर्म में करें, हो सके कि आप सिरप के फॉर्म में करें। भाई आपको अगर मेडिसिन बनाते तो मेडिसिन इसी तीन फॉर्म में देखने को मिलते हैं साधारणतः। टैबलेट हो, पाउडर के फॉर्म में कभी भी दिख, दिख जाता है, टैबलेट हो, सिरप हो, या फिर लिक्विड, कैप्सूल, इन सब के फॉर्म में आपको देखने को मिल जाता है। तो आप उसकी ग्राइंडिंग करेंगे। तो ग्राइंडिंग करेंगे भाई, अगर टैबलेट है तो सेमी सॉलिड ग्राइंडिंग करेंगे, यानी कि हल्के, जो कि ताकि टैबलेट बन जाए। भाई अगर आपने ग्राइंडिंग कर दिया तो उसमें हल्के से वाटर या कंटेंट मिला करके आप उसको टैबलेट के फॉर्म में बना देंगे। सेमी सॉलिड अगर आपको कैप्सूल बनाना है तो उसको पाउडर फॉर्म में करेंगे, ठीक है। तो और अगर आपको क्या करना है भाई, अगर आपको सिरप बनाना है तो आप उसको लिक्विड फॉर्म में बनाएंगे। तो ये इसके क्या हुए, इतने सारे तरीके हुए आप जैसे प्लांट को कैसे कलेक्ट करेंगे। तो आइए अब इसी बात को हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं। तो लिखा गया द नेचुरल ड्रग, जो नेचुरल ड्रग होता है, कहने का मतलब जो प्लांट से प्राप्त किया जाता है, Product may be obtain from obtain through collection of wild herb, यानी कि भाई वाइल्ड यानी कि हो सकता है कि वो प्लांट पहाड़ पे हो, जंगल में हो, इसलिए उसे wild herb बोला गया। वो आर दियर कल्टीवेट, या आप उसको कहीं उगाए हो सीव कल्टीवेशन में, आप कहीं इसको किसी कंटेनर में उगाए हुए हो किसी टेक्निक के द्वारा, तो आप जहाँ भी जैसे प्लांट को आपको कलेक्शन करना हो सकता है कि आप भाई प्लांट को अपने यहाँ कल्टीवेट किए हों या फिर आप जंगल से या फिर पहाड़ों से लेंगे, ठीक है, तो आप पे ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ पाएंगे उसको, ठीक है। The collection of wild herb involve following step. अब किस प्रकार से कलेक्शन होगा उसके बहुत सारे स्टेप बताए गए हैं। जैसे पहला है collection of plant material. Plant material को आप किस प्रकार से कलेक्ट करेंगे, तो मैंने बताया भाई कि जो प्लांट होता है, ठीक है, जिस हर्बल कोई प्लांट आपको कलेक्ट करना है तो वो, ठीक है, यानी कलेक्शन ऑफ प्लांट मटेरियल, इसमें क्या होगा, जैसे भाई आपके पास कोई प्लांट herb है, ठीक है, मेडिसिनल प्लांट के तौर पे आप उसका यूज करेंगे, तो हो सकता है भाई आप रूट से, स्टेम से और बार्क से, जो है कि लीफ से, फ्रूट से, इन सब का करें। तो हर एक प्लांट का कलेक्शन एक मेच्योरिटी भी होता है, एक स्पेसिफिक टाइम भी होता है, ठीक है। जैसे मैंने अभी बताया था, अगर आपको रूट को कलेक्ट करना है तो आप कब करेंगे, जब रूट अच्छे से मेच्योर हो जाए। लीफ करना हो तो लीफ फुल्ली तरीके से क्या हो जाए, डेवलप हो जाए। फ्लावर से करना हो तो फ्लावर की ओपनिंग हो जाए। राइजोबिया रूट है, जैसे आपको पता है भाई जितने भी मेडिसिनल प्लांट होते हैं, आपको पता है भाई जैसे रूट है, आप देखे होंगे चुकंदर देखे होंगे, मूली देखे होंगे, कैरेट देखे होंगे, तो ये सब क्या है, मॉडिफाइड स्टेम है। आप टर्मरिक देखेंगे, हल्दी देखेंगे, जिंजर देखेंगे, तो ये सब क्या है, रूट है। जब ये लोग मेच्योर हो जाते हैं तब हम लोग इसका कलेक्शन करते हैं। अगर इसको हम लोग यंग स्टेज में कर देंगे तो उसकी मेडिसिनल वैल्यू खत्म हो जाएगी, कि उसका मेडिसिन भी, क्योंकि उसमें जो केमिकल होते हैं, जो अल्कलाइड होते हैं, वो नहीं बन पाते हैं, ठीक है। बार्क से करना है तो बार्क अच्छे से मेच्योर हो जाए, यानी कि जब प्लांट में बार्क का फॉर्मेशन हो जाएगा तब आप उससे करेंगे, यानी कि हर एक स्पेसिफिक टाइम पे आप उसको करेंगे। तो वही लिखा गया है, the herb plant material all collected are collected from wild O R cultivated plant in specific season at specific time. यानी कि भाई अगर आपने प्लांट को कलेक्ट कर रहे हैं, अगर आप जंगल में जाके प्लांट को कलेक्ट कर रहे हैं या फिर कहीं उगाए हैं, तो उसको आप एक स्पेसिफिक टाइम पे करेंगे, एक स्पेसिफिक सीजन पे करेंगे। कब, यानी कि जब प्लांट मेच्योर हो जाए उस टाइम आप उसको क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। For obtaining best quality product, क्यों भाई उस टाइम हम करें, क्योंकि भाई अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट अगर बनाना है आपको तो आप मेच्योरिटी पे करेंगे। तो स्पेसिफिक टाइम आप specific time and season The season of herbal plant collected are given as below, यानी कब आप किस प्रकार से कलेक्ट करेंगे वो इस प्रकार से दिया गया है। जैसे फर्स्ट है आपका राइजोम, या फिर आप कह सकते हैं कि root are collected at the end of vegetable growth, vegetative growth, यानी कि जब प्लांट में वेजिटेटिव ग्रोथ बंद हो जाए, यानी कि उसका प्लांट बढ़ना बंद हो जाए, ठीक है, तब आप रूट या राइजोम को कलेक्ट करेंगे किसी प्लांट से। सेकंड आता है आपका leaf, leaf and young shoot, भाई जो सूट यानी कि उसका आप कह सकते हैं कि स्टेम है, जब वो अच्छी तरह से उस पर ब्रांचिंग हो जाए, अच्छे तरह से मेच्योर हो जाए, तब आप उसको क्या करेंगे, कलेक्ट करेंगे। फ्लावर है तो फ्लावर की जब तक ओपनिंग ना हो जाए, फ्लावर अच्छे से खिल ना जाए, तब तक वो मेच्योर नहीं हुआ होता। जब वो मेच्योर हो जाएगा तो ओपन हो जाएगा, तब आप उसको कलेक्ट कर सकते हैं। The fruit and seed are collected when they becomes fully ripe. Fruit और सीड को आप कब मेच्योर भाई उसको कलेक्ट करेंगे, जब अच्छी तरीके से फ्रूट आपका जो फल है वो पक जाए। जब पक जाएगा तो भाई उस पर क्या हो जाएगा, सीड का फॉर्मेशन हो गया। जब सीड भी मेच्योर हो जाएगा तब आप उसको कलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट है the bark are collected in the spring season और अर्ली समर। कहने का मतलब भाई जब बार्क अच्छे से मेच्योर हो जाएगा, चाहे स्प्रिंग सीजन में हो चाहे जो भी सीजन में हो, प्लांट अच्छे से मेच्योर हो जाना चाहिए बस, तो आप उस टाइम में आप उसको क्या करेंगे, उसको कलेक्ट कर लेंगे। अब वही लिखा गया है the plant material such as root, stem, leaf, flower, fruit, seed, bark etc, ठीक है, जो भी प्लांट मटेरियल है आर कलेक्टेड मैनुअली, आप उसको हाथों के माध्यम से क्या करेंगे, उसको कलेक्शन करेंगे, या फिर आप मैकेनिकली माध्यम से, या फिर आप कह सकते हैं कि मैकेनिकल किसी यंत्र के द्वारा, यानी भाई अगर लीफ है तो आप उसको हाथों के साथ तोड़ लेंगे, फ्रूट है तो आप तोड़ लेंगे, सीड है तो उसको आप किसी मशीनरी के द्वारा अलग कर सकते हैं। तो यही सब बता बातें बताई गई है। The underground part of stem of plant such as root, rhizome are dig manually or are mechanical device such as digger. भाई अगर प्लांट ज़्यादा गहराई में उसका रूट है तो आप क्या करेंगे, किसी मशीन के माध्यम से, डिगर के माध्यम से, फावड़े के माध्यम से उसको खोदेंगे। अगर छोटा सा प्लांट है तो आप उसको वैसे ही उखाड़ लेंगे। आगे आता है आपका वॉशिंग एंड ड्राइंग। तो मैंने बताया वॉशिंग एंड ड्राइंग, जैसे मान लीजिए आप कोई प्लांट मटेरियल कलेक्ट किए, उस पर हो सकता है कि बहुत सारी धूल मिट्टी लगी हो, आपने टर्मरिक या फिर जिंजर को कलेक्ट किया मेडिसिन के तौर पे, तो वो क्या होते हैं, उस वो मिट्टी में होते हैं, तो हो सकता है उसमें बहुत सारे क्या लगे हों, मिट्टी वगैरह लगे हों, तो आप उसको क्या करेंगे, अच्छे से उसकी सफाई कर लेंगे। लीफ है तो उसकी सफाई करेंगे, धूल मिट्टी नहीं लगा हो तो जितने भी प्लांट मटेरियल आप लेंगे, चाहे वो रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे फ्लावर हो, जो जो भी हो, अगर उस पर गंदगी है या फिर वो सॉइल के अंदर है तो आप उसको पहले अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे, फिर उसके बाद उसको आप सुखाएंगे। तो सुखाने के लिए मैंने बताया भाई आप उसको लो टेम्परेचर पे, हाई टेम्परेचर पे, वेरी लो टेम्परेचर पे, सनलाइट के प्रेजेंस पे, और आप छायादार स्थानों पे, या फिर इलेक्ट्रॉनिक जो है कि एयर के द्वारा जो हवाएं देती है मशीनरी जो आती है उसके द्वारा आप, यानी कि डिफरेंट तरीके से आप उसको सुखा लेंगे, ठीक है।
और सुखाएंगे कब तक, जब तक कि उस पर दस परसेंट मॉइस्चर रह न जाए। आप प्लांट को उतना सुखाएंगे कि उस पर दस परसेंट हमेशा मॉइस्चर कंटेंट रहे, ठीक है। तो आप इतना नहीं सुखा देंगे कि प्लांट सूख करके एकदम जल जाए, तो आप इतना सुखाएंगे कि प्लांट में दस परसेंट नमी यानी कि मॉइस्चर बना रहे, ताकि अगर आप सपोज करिए कोई सीड है, आपने उसको लिया है भाई, सीड को आपने क्या किया भाई, आप उसका मेडिसिनल वैल्यू चाहते हैं भाई, उसको मेडिसिन के तौर पे आप यूज करना चाहते हैं, तो सीड को आप पाँच से दस परसेंट क्या करेंगे, उसको बेच यानी कि मॉइस्चर कंटेंट उसमें आप छोड़ देंगे, इतना कम इतना सुखाएंगे, ताकि अगर आप उस प्लांट को फिर से कहीं अगर ग्रो कराना चाहें तो आप उसको ग्रो करा लें। भाई आपको पता है अगर जो प्लांट होते हैं, जैसे हमारे सीड है, गेहूं का भी सीड है, तो आप उसको रख देते हैं अपने घर या जो है कि घरों में, तो आप क्या करते हैं, जैसे थ्रेसिंग हुई तो आप उसको एक या दो दिन धूप सनलाइट के प्रेजेंस पे धूप दिखाएंगे, उसके बाद आप उसको अपने घर में स्टोर कर लेंगे, ठीक है। अगर आप उस सीड को नेक्स्ट सीजन में अगर आप उसको सोन करना चाहें, बोना चाहें, तो आप उसको बो सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें मॉइस्चर कंटेंट अभी रहे तो आप उसको बो सकते हैं, वो अच्छे से जर्मिनेट कर जाएगा। तो वही बात बताया गया है कि प्लांट को आप उतना नहीं सुखाएंगे कि ताकि उसका जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो डिस्टर्ब हो जाए, ठीक है। तो यानी कि अगर आप सुखाते हैं तो उसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डिस्ट्रॉय नहीं होगा, दस परसेंट है तो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डिस्ट्रॉय नहीं होगा, बल्कि दस परसेंट, दस परसेंट उसका जो है कि वो आपका जो है कि केमिकल वो वैसे बना रहेगा, ठीक है। यानी कि वो इनएक्टिव फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है, इनएक्टिव फॉर्म में आपका केमिकल हो जाएगा, बाकी वो नष्ट नहीं होगा केमिकल। तो आइए उन्हीं सब बातों को एक बार लैंग्वेज के माध्यम से समझ लेते हैं। तो लिखा गया after collection of plant, plant का जब कलेक्शन होगा या फिर प्लांट पार्ट का, plant material all are removing dirt soil and under desirable material, यानी कि आप उसकी गंदगी को सॉइल में जो लगी है आप उसको साफ कर लेंगे। अनडिजायर्ड मटेरियल जो अगर आपको लगता है भाई ये चीज़ हमारे उपयोग को नहीं, आप उसको निकाल के बाहर फेंक देंगे। In herbal drug the drying is most common method, भाई ड्राइंग बहुत ही अच्छा मेथड यानी कॉमन मेथड, भाई अगर मटेरियल में धूल मिट्टी है तो आप उसको साफ करना ही तो भाई कॉमन मेथड है। Preserve preserving plant material and leaving plant material as different water content, भाई उसको डिफरेंट वाटर कंटेंट भी आप उसको सुखाएंगे, यानी कि इतना भी नहीं सुखा देंगे कि उसमें सूख जाए एकदम अच्छे से। तो आप प्लांट को सुखाएंगे, धो दिए आप उसको सुखाएंगे, आप इतना सुखाएंगे कि भाई उस पर दस परसेंट मॉइस्चर कंटेंट बना रहे। या फिर हो सकता है भाई आप अगर जो लीफ है उसका एक अलग मॉइस्चर कंटेंट होता है, सीड का अलग होता है, राइजोम का अलग होता है, ठीक है। तो वही बताया गया है अगर आप लीफ को सुखा रहे हैं तो उसको आप साठ से नब्बे परसेंट सुखा देंगे और बाकी ठीक है, यानी कि वाटर कंटेंट साठ से नब्बे परसेंट होना चाहिए लीफ में, ठीक है, और रूट में सत्तर से पचासी परसेंट वो मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए। राइजोम है तो चालीस से पचास परसेंट, वुड है तो उसमें वुड या फिर सीड है तो आप उसको पाँच से दस परसेंट उसमें वाटर कंटेंट छोड़ देंगे, ताकि अगर बाद में उसका कोई आपको ज़रूरत पड़े तो आप उसको फिर से ग्रो करा सकें। वही लिखा गया है the water content must be reduces about ten depending upon the presence of chemical constituent. अगर उसमें आप इतना परसेंट केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट छोड़ देते हैं तो जो उसमें केमिकल सॉरी अगर आप उसमें दस परसेंट मॉइस्चर छोड़ देते हैं, ठीक है, रहने देते हैं, तो उसमें जो केमिकल्स होंगे, एल्कलॉइड्स होंगे, वो वैसे मेंटेन बने रहेंगे। जब भी आप चाहेंगे तो उसका आप प्रोपिगेशन या फिर उसका कल्टीवेशन आप कर सकते हैं, ठीक। दस परसेंट आप छोड़ देंगे। अब सुखाने के बहुत सारे मेथड है, आर्टिफिशियल मेथड है। आप ड्राइड करेंगे एयर द्वारा, सनलाइट, छायादार स्थानों में, या आर्टिफिशियल जो ड्रायर डिवाइसेस होते हैं आप उसके द्वारा उसको सुखा लेंगे। In dry drug the enzyme are not destroy. जो ड्राई ड्रग्स हैं उसमें एंजाइम डिस्ट्रॉय नहीं होते, उसमें बने रहते हैं वाटर कंटेंट के द्वारा। लिखा गया है the water when the water added the enzyme remains, ठीक है, again therefore dry drugs must be protected from the moisture during storage. यानी कि अगर दस परसेंट आप उसमें मॉइस्चर छोड़ रहे हैं तो एंजाइम है वो क्या करेगा, जो एंजाइम है वो क्या होगा, बिकम्स एक्टिव। वो यहाँ पे लिखा है बिकम्स एक्टिव, यहाँ पे बिकम्स एक्टिव लिखा है, वो एक्टिव हो जाएगा जब आप उसको अगेन दोबारा से उसको मॉइस्चर देंगे तो वो आप अगेन से जो कि प्रोपोगेशन के लिए स्टार्ट हो जाएगा। थर्ड आता है स्टोरिंग। तो मैंने बताया भाई आप उसको एक ऐसे स्पेसिफिक प्लेस पे स्टोर कर देंगे जहाँ पे जो है कि मॉइस्चर ना हो, क्लोज कंटेनर में आप उसको क्या कर लेंगे, स्टोर कर देंगे। तो वह लिखा है generally plant material are store in the close container, किसी क्लोज कंटेनर में कर देंगे। The storage of crude drug is very important for the stability and quality maintenance of herbal drug. आप उसको इसलिए स्टोर कर रहे हैं ताकि उसकी स्टेबिलिटी वो बनी रहे। नेक्स्ट आता है grinding and sorting, sorry grind grinding. तो आप अब भाई प्लांट मटेरियल आपने स्टोर कर लिया है, आप उसका मेडिसिन बनाना है तो आप उसको क्या करेंगे, छोटे छोटे पीस में उसको पीस देंगे, यानी कि पाउडर फॉर्म में बनाएंगे। तो आपको जिस प्रकार से ज़रूरत है आप उस प्रकार से उसकी ग्राइंडिंग कर लेंगे, ठीक है। सॉलिड फॉर्म में चाहिए तो सेमी सॉलिड, उसके बाद लिक्विड फॉर्म में चाहिए तो उस प्रकार से आप उसकी ग्राइंडिंग कर लेंगे। तो वह लिखा है generally crude drug are converted into powder form, powder form में बनाया जाता है which grinding of the plant material, जो कि प्लांट मटेरियल को ग्राइंड करके यानी कि उसको पीस करके बनाया जाता है। तो ग्राइंडिंग के तीन मेथड बने बताए हैं, इसके कई मेथड है। पहला हैमर मिल, तो इस पर आप क्या कर सकते हैं कि क्रूड ड्रग को ग्राइंडिंग कर सकते हैं।
नाइफ मिल, इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप प्लांट मटेरियल को पाउडर फॉर्म में, चाहे रूट हो चाहे स्टेम हो चाहे लीफ हो, उसको कर सकते हैं। टूथ मिल क्या होता है, इसमें आप एकदम छोटे-छोटे फॉर्म में प्लांट को क्या कर सकते हैं, कलेक्ट यानी कि उसका पाउडर बना सकते हैं। अब आता है sieve and grinding plant material. अब भाई मान लीजिए आपने प्लांट मटेरियल को ग्राइंडिंग किया, पीसा उसको, तो हो सकते हैं उस कुछ बड़े-बड़े केमिकल, कुछ बड़े-बड़े पार्ट बच जाए, तो आप क्या करेंगे, उस पार्ट को सीव कर देंगे, यानी कि छलनी के माध्यम से आप उसको निकाल लेंगे, अलग कर लेंगे, सेपरेट कर देंगे। फिर बड़े पार्ट को क्या कर देंगे, उस ग्राइंडिंग मशीन में डा-, डाल देंगे और फिर से उसको आप ग्राइंडिंग कर लेंगे और फाइन मटेरियल को आप फाइन यानी कि छोटे-छोटे पार्टिकल को आप बाहर निकाल लेंगे। अगर आपको वीडियो समझ में आ रहा हो तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमें मोटिवेट करता है इस प्रकार की वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आपको हमारे लिए कुछ करना है, तो आपको सिर्फ क्या करना है, आपको शेयर करना है, लाइक करना है अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपकी BSc फोर्थ सेमेस्टर की तैयारी हो सके। तो आप उसको क्या करेंगे, छोटे-छोटे पार्टिकल में सेपरेट कर देंगे, पीस लेंगे, फिर उसको आप लेटर ऑन अगर वो बड़ा पार्टिकल है तो फिर से आप उसको उस मशीन में डाल करके रिटर्न उसको पीस लेंगे, ठीक है। उसके बाद भाई पाउडर फॉर्म में मिल गया आपको, तो आप क्या करेंगे उसको भाई आप, आप कैप्सूल बनाइए, ड्रग बनाइए, जो भी बनाना है आप उसको बनाइए। तो अब अगला क्लास आपका आएगा कैप्सूल के साथ, यानी कि जो आपकी सिलेबस में दिया है कि कैप्सूल का फॉर्मेशन किस प्रकार से होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसी पर डिस्कशन करेंगे। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में कैप्सूल के साथ। अगर आपको उसको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे पीडीएफ नोट्स अवेलेबल है, जिससे आप प्राप्त करके अपने BSc फोर्थ सेमेस्टर की तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं और एक अच्छे नंबर को ऑब्टेन कर सकते हैं। हमने प्लेलिस्ट में BSc फोर्थ सेमेस्टर की बहुत सारे पेपर्स को अपलोड कर दिया गया है, आप पेपर को देख सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी को कर दीजिए। गेस पेपर भी दे दिया है, तो आपके फुली कम्प्लीटली तैयारी हो रही है।